दोस्तो हमारे चैनल पे आपका फिर से एक बार स्वागत है इस वीडियो में मैं आपको भीम बेटका की बारे में बताने वाला हूँ हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए भीम बेटका भारत के मद्यप्रदेश के रैसें जिले मिस्थित एक उरातन स्थल है इसके दक्षिन से साथ पुड़ा परवत मालाओं की शुरूआत होती है जुलाई 2003 में युनिस्को ने इसे विश्व धरोहर स्थल खुशित किया है इस जगह की खोच सन 1957 में डॉक्टर विश्णू श्रिदर वाकन कर द्वारा की गई थी इस जगह का निर्मान होमो इरेक्टस द्वारा एक लाख साल पहले किया गया था भीमबेटका में पाई जाने वाली एक कलाखुतिया तो तक्रीबन 30,000 साल पुरानी है इन चित्रों को पुरा पाशान काल से मत्य पाशान काल के समय का माना जाता है पूर्व पाशान काल से मत्य अइतिहासिक काल तक यह स्तान मानाव गतिवीद्यों का केंद्र रहा है भीम बेट का गुफाओं की खासियत है कि यहाँ हजारों साल पहले बनी हुई कला कुरुतिया आज भी स्पष्ट रूप से दिखाई देती है यहाँ तकरीबन 600 गुफाई है परन्तु पर्यटकों के लिए सित्वारा गुफाई खोली गई है यहाँ प्राचिन किले की दिवार, लगुस्तु, पाशान निर्मित भवन, शुंगगुप्त कालिन अभिलेग, शंक अभिलेग और परमार कालिन मंदिर के अवशेज भी मिले है यहाँ जगह आतिवानोद्वारा बनाए गए शैल चित्र और शैलाश्रयों के लिए प्रसिद्ध है इन शैल चित्रों में दैनिक जीवन की घटनाओं से लिए गए विशेज चित्रित है यहाँ बनाए गए चित्र मुख्यतह, रुत्य, संगीत, आखेट, भोडो और हातियों की सवारी, आभुशनों और शहत्चमा करने के बारे में है इनके अलावा बाग, सीह, जंगली सूवर, आतियों, कुत्तों और घडियालों जैसे जनावरों को भी इन तस्वीरों में चित्रित किया गया है इन चित्रों को बनाने के लिए गेरुआ, लाल, सपेट, जैसे खनीज रंगों का इस्तमाल किया गया है और कही कही पीला और हरा रंग का भी प्रयोक हुआ है हमारा वीडियो लाइक और शेयर करना ना भूली हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद